नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आप देख रहे हैं next9life. तो बॉलीवुड एक्टर Ayushmann Khurrana जहां अपनी फिल्मों को लेकर हमेशा चर्चा में रहते हैं, तो वहीं भूमि पटनेकर भी अपनी खास अभिनय से चर्चा में बनी रहती हैं। इन दोनों जोड़ी को फैंस भी काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं और दर्शक हमेशा इनकी फिल्में देखने की भी चाह रखते हैं। Ayushmann Khurrana ने अपने करियर की शुरुआत साल 2012 में आई romantic comedy film Vicky Donor से की, तो वहीं भूमि पेडनेकर ने साल 2015 में आई फिल्म दम लगा के हईशा से अपने फिल्मी करियर की शुरुआत की थी। ये फिल्म भले ही भूमि पेडनेकर की पहली फिल्म थी, लेकिन उनके लिए ये हमेशा यादगार फिल्म भी रहने वाली है। फिल्म दम लगा के हईशा में भूमि पेडनेकर से एक मज़ेदार किस्सा जुड़ा हुआ है, जिसे जानकर आप भी शायद हैरान रह जाएंगे। दरअसल दम लगा के हईशा में भूमि पेडनेकर और Ayushmann Khurrana लीड रोल में नजर आए थे और इस फिल्म में एक सीन ऐसा है जिसमें भूमि को गुस्से में आकर एक्टर के चेहरे पर ज़ोरदार थप्पड़ मारना होता है। भूमि की पहली फिल्म होने के कारण वे ये सीन करने में असमर्थ रह रही थी, क्योंकि उनको अपने सीनियर एक्टर को थप्पड़ मारना था और इसी के चलते वे थप्पड़ की टाइमिंग सही से नहीं दे पा रही थी और कई बार थप्पड़ मारने के लिए उन्हें कई टेक लेने पड़ रहे थे। छठे या सातवें टेक में थप्पड़ खाने के बाद आयुष्मान को मजाक में कहना ही पड़ गया कि भूमि इस सीन को बड़े ही अंदा अंदा आनंद के साथ कर रही है और जानबूझकर ऐसा कर रही है। इसके बाद आयुष्मान ने भूमि से ऐसी बात की कि वे थप्पड़ मारने के लिए फिर तैयार हुई, लेकिन इससे पहले भूमि ने 15 मिनट के लिए खुद को आइसोलेट किया था। फिर वापस सेट में आने के बाद उन्होंने शानदार तरीके से शॉट दिया था, लेकिन एक सीन के लिए वह Ayushmann Khurrana को एक बार नहीं बल्कि आठ बार थप्पड़ मार चुकी थी, वो भी ज़ोरदार तमाचा। ये फिल्म सुपरहिट रही, काफ़ी अच्छा इसको रिस्पांस मिला। इस फिल्म में दोनों के अभिनय को बेहद सराहा भी गया। इस फिल्म में आयुष्मान के कैरेक्टर को भी लोगों ने पसंद किया और भूमि पेडनेकर के कैरेक्टर को भी लोगों ने खूब पसंद किया। next9life की रिपोर्ट।